दो हीडाइरोग्साजिन एक्षिर कोई बी ऐस्टामीन का रियाक्षन के लिए यह आईरोग्साजिन ट्रीपाइबंगी काना पड़ता है जब भी डैलि का एक टेबिलेट खानाका बाद एक tablet कोई भी ऐलर्जिक इस्टम इन रिलिस का कारण ऐलर्जिक होता है बोड़ी में उस ऐलर्जिक काम होने के लिए यह घर उक्सिजन टेबले 25 अमजी खाना है इसका काम किया है भी इस्टम नंहीं का सबीन है इस टैड म WAR किलक एलर्जिक कर्णि ठाडल्कशी कर्णि कोई कर्स एक्ष्टम और गालर्जिक का कारण कोई का जार्ण एल्यार कारणfed इंटेक होने का कारण जो इस्टामिन रिलीज होता है बढ़ बोडी में इस स्टीक मनें खुजली सुरू हो जाता है उसी के लिए टुनौंटीफाइब जी हाइड्रोकसेजन खाना है कितना खहना है 25 mm one time सूबह डैली खहना है कम से कम साथ दिल कहना दोस्तों तो खुज़ली अलर्जिक के लिए यह टैबलेट खहना है तो कोई भी अलर्जिक के लिए इस्टिंग के लिए आपको यह टैबलेट सुटर विल है सबसे अच्छा कोई कारण एलर्जिक हो गया एलर्जिक का कारण खुजली हो रहा है उसकी कारण आप सुबह एक साम को एक खाओ और क्रोनिक के लिए क्रोनिक केस के लिए सुबह एक साम को एक खाओ और नर्मली एक टेबलेट डेली का खाओ आपका वो एलर्जिक रियक्षन क को मुझाइगा, दोनो बादो